माननीय मंत्री जल शक्ति विभाग श्री स्वतंत्र देव सिंह ने सिंचाई विभाग के अधिकारियों के साथ की मंडलीय समीक्षा बैठक। ऑल राइट से मैं अमरीन जहां। माननीय मंत्री जी द्वारा रूहेलखण्ड नहर खंड बरेली के अंतर्गत भोजीपुरा निरीक्षण भवन एवं जिलेदारी कार्यालय का किया गया लोकार्पण। बरेली, 4 सितंबर। माननीय मंत्री जल शक्ति विभाग श्री स्वतंत्र देव सिंह ने सर्किट हाउस में सिंचाई विभाग के अधिकारियों के साथ मंडलीय समीक्षा बैठक की। माननीय मंत्री जी को मुख्य अभियंता रूहेलखण्ड बरेली श्री सूरजपाल सिंह द्वारा अवगत कराया गया कि विगत 19 अक्टूबर 2021 को किच्छा नदी में आई अप्रत्याशित बाढ़ से किच्छा बैराज क्षतिग्रस्त हो गया था, जिससे बहेड़ी क्षेत्र की 15 नहरें प्रभावित थीं। विगत दिनों रूहेलखण्ड नहर खंड ने अस्थायी बंधा बनाकर उस समस्या को निस्तारित कर दिया है और अब क्षेत्र में पानी किसानों को उपलब्ध कराया जा रहा है। भोगपुर माइनर को भी नदी ने काट दिया था, जिससे वहां के किसानों को लगभग 25 वर्षों से पानी नहीं मिल रहा था, उसको भी दुरुस्त कराकर किसानों को जल उपलब्ध कराया जा रहा है। नानक सागर, बैगुल, शारदा सागर एवं धौरा जलाशय को रेगुलेशन आदेश के हिसाब से भरा जा रहा है, ताकि आवश्यकता पड़ने किसानों पानी उपलब्ध कराया जा सके। अथक प्रयास करने पर बरबन रजवाहे में पानी टेल तक पहुंचाया जा रहा है। माननीय मंत्री जी द्वारा विभाग की भूरी भूरी प्रशंसा की और आगे भी इसी तरह किसानों को जल उपलब्ध कराने की बात कही। जिलों में चल रहे हेलो टेल सुचारू रूप से चल रहा है, जिसमें किसानों की समस्या सुनकर उनका समाधान किया जाता है। अपर अभियंता द्वारा नहर की टेल के किसानों के साथ चौपालों का आयोजन कर उनकी समस्याओं को सुनकर उनका समाधान किया जा रहा है। अब तक एक माह में लगभग 246 चौपाल की जा चुकी है। बैठक में माननीय विधान परिषद सदस्य श्री कुंवर महाराज सिंह, माननीय जिला पंचायत अध्यक्ष श्रीमती रश्मि पटेल, विधायक मीरगंज डॉक्टर डी सी वर्मा, विधायक नवाबगंज डॉक्टर एम पी आर्या, विधायक बिथरी चैनपुर डॉक्टर राघवेंद्र शर्मा, मुख्य अभियंता रूहेलखण्ड श्री एस पी सिंह, मुख्य अभियंता पूर्वी गंगा मुरादाबाद श्री अवधेश कुमार, अधीक्षण अभियंता पंचम मंडल सिंचाई कार्य श्री शरद कुमार सिंह, श्री हिमांशु कुमार, श्री धर्मेंद्र कुमार, श्री प्रभाकर प्रसाद, श्री एच एन सिंह, अधिशासी अभियंता रूहेलखण्ड नहर खंड बरेली श्री मुकेश कुमार, अधिशासी अभियंता बाढ़ खंड बरेली श्री राजेंद्र कुमार आदि उपस्थित थे। माननीय मंत्री जी द्वारा रूहेलखण्ड नहर खंड बरेली के अंतर्गत भोजीपुरा निरीक्षण भवन एवं जिलेदारी कार्यालय का लोकार्पण भी किया गया।